Hello students, Shiv coaching classes के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। डेली gk question का सीरीज लेकर आ गए हैं, जिसमें से ये लेक्चर नंबर थर्टी थ्री है, मतलब लेक्चर नंबर है तैंतीस और डेली gk question कराया जाता है सात पी एम पर। बीस क्वेश्चन रहते हैं, जिसमें से आज का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है इसमें से लगातार दूसरी बार दूसरी बार प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले पहले व्यक्ति हैं। तो ऑप्शन चार दिया गया है। पहला है जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, इनमें से सभी। तो सोच के बताना है आपको कि इसमें से राइट आंसर कौन सा है। इसमें से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी इनमें से सभी। जो ये तीन दिए गए हैं तीनों लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री पद पर आसीन हो चुके हैं। तो option number D right answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है इसमें भारत के प्रधानमंत्री, चार ऑप्शन दिया गया है, नियुक्ति होते हैं, निर्वाचित होते हैं, मनोनीत होते हैं, चयनित होते हैं। तो आपको बताना है कि राइट आंसर कौन सा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नियुक्ति होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, नियुक्ति होते हैं। तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है। इसमें से चार ऑप्शन दिया गया है, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा का सभापति, उपराष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा dear student option number A will be right answer आप क्वेश्चन नंबर तीन, राष्ट्रपति। यानी राष्ट्रपति क्या करता है? प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A will be right answer. अब question number four. Next question देख लेते हैं। एक धारावाही चालक संबंधित है। ऑप्शन है चुंबकीय क्षेत्र से, विद्युत क्षेत्र से, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र, स्थिर विद्युत क्षेत्र। तो इसका राइट आंसर आपको कमेंट करके बताना है जल्दी से क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Option number C right answer हो जाएगा विद्युत चुंबकीय क्षेत्र। यानी जो धारावाही चालक संबंधित है विद्युत और चुंबकीय दोनों से, तो हो जाएगा सी करेक्ट आंसर, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर छः है, कौन सा उपकरण विद्युत प्रतिरोध को मापता है? पहला ऑप्शन है अमीटर, दूसरा है पोटेंशियोमीटर, तीसरा वोल्ट मीटर, चौथा ओम मीटर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी आप सोच लीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, ohm meter. यानी प्रतिरोध को ओम से मापा जाता है, इसलिए हो जाएगा ओम मीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो कांच की छड़ पर क्या होता है? ऋणावेशित हो जाता है, धनावेशित हो जाता है, उदासीन हो जाती है, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है। तो क्या हो जाएगा? जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो क्या हो जाएगा? धनावेशित हो जाता है, कांच की छड़ पर धनावेशित। तो option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ, किसी चालक का आवेश, संपूर्ण आवेश उसके कहाँ पर होता है? आंतरिक पृष्ठ पर, बाहरी पृष्ठ पर, कुछ आंतरिक व कुछ बाहरी पृष्ठ पर, सभी सत्य हैं। कौन सा हो जाएगा बताइए? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बाहरी पृष्ठ पर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Question number नौ है, यदि दो विद्युत आवेशों के मध्य दूरी को आधा कर दिया जाए तो उनके मध्य विद्युत बल का मान कितना होगा? आधा, दो गुना, चौगुना, एक चौथाई। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C will be right answer of question number nine, चौगुना हो जाएगा। यदि दो विद्युत आवेशों के मध्य दूरी को आधा कर दिया जाए तो उनके मध्य विद्युत बल चौगुना हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान आवेश में होता है, क्या होता है आपको बताना है। आकर्षण, प्रतिकर्षण, ए एवं बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। बताइए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, प्रतिकर्षण। यदि हमारे पास समान आवेश है धन धन तो क्या होगा? प्रतिकर्षण होगा, आकर्षण नहीं। यदि धन और ऋण है प्लस माइनस तो आकर्षण होगा दोनों में। इस प्रकार चुंबक में भी होता है समान ध्रुव, यदि समान ध्रुव रहेंगे एन एन यानी नॉर्थ नॉर्थ तो प्रतिकर्षण होगा। यदि एन एस रहेंगे असमान ध्रुव तो क्या होगा? आकर्षण होगा। तो इसमें क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी यानी प्रतिकर्षण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चाकू से काटी जा सकने वाली धातु कौन सी है? तांबा, लोहा, सीसा और एक है सोडियम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है, यानी चाकू से काटी जा सकने वाली धातु सोडियम। क्वेश्चन नंबर बारह है, सोडियम धातु का संग्रहण किसमें करना चाहिए? एल्कोहल, मिट्टी का तेल, जल, हाइड्रोलिक अम्ल। बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। सोडियम धातु अतिक्रियाशील धातु होने के कारण उसे मिट्टी के तेल में रखा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। यानी इसे मिट्टी के तेल में रखा जाता है तो इसका संग्रहण मिट्टी के तेल में करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा question number, sorry, option number C, neutron एक अस्थायी कण है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, एक सामान्य मानव शरीर कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? Option forty, next option forty four, forty five, forty six. तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी फोर्टी सिक्स पाया जाता है। तेईस जोड़े, मानव शरीर की कोशिका में तेईस जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिसमें से बाईस जोड़े एक समान होते हैं, इन्हें ऑटोसोम कहा जाता है, और तेईसवां जोड़ा अलग होता है जिसे लिंग निर्धारण गुणसूत्र कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी छियालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक खनिज है? हीरा, कोयला, जिप्सम, सोना। बताइए इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सोना, ऑप्शन नंबर डी सोना हो जाएगा इसका right answer. Option number D will be right answer of question number fifteen. Question number सोलह है, विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? पाँच, छः, सात, आठ, कितनी है बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, सात। विश्व में कुल महाद्वीपों की संख्या सात है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप है, ये एसएससी 2013 में पूछा गया है कि संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, एशिया, अफ्रीका। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आपको कमेंट करके बताना है, बताइए। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है, तो एशिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस महाद्वीप का क्षेत्रफल कम सबसे कम है, यानी सबसे कम पूछा है। पहले क्वेश्चन में क्या पूछा था? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कि सबसे बड़ा महाद्वीप, अब इसमें पूछा है कम, मतलब कि छोटा महाद्वीप कौन सा है सबसे छोटा संसार में। चार ऑप्शन है, अफ्रीका, एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया। बताइए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, ऑस्ट्रेलिया सबसे कम क्षेत्रफल वाला है, यानी सबसे छोटा है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? Europe, Australia, sorry Africa, Australia, Antarctica. तो इन चार में से एक ऑप्शन सही होगा, बताइए वो कौन सा सही है? ये option number D, Antarctica. Antarctica महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। आज का लास्ट क्वेश्चन, लेक्चर 33 का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है? यहाँ पे मरुस्थल पूछा गया है, तो अरेबियन, ये एसएससी 2014 में पूछा गया है। कालाहारी, सहारा, थार। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा बताइए? तो option number C will be right answer. अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सहारा। तो सहारा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। आज का प्रश्न जो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है, आपको कमेंट करके बताना है। तो ये हो गया आज का ट्वेंटी gk question. यदि अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।